नमस्कार, आप सबका आपकी चैनल में स्वागत है। आज एक नए टॉपिक पे डिस्कशन करेंगे। बहुत सारी क्वेरी आई है, क्वेरी आती रहती है कि स्ट्रॉन्ग स्टॉक आप बोलते हो बट फाइंड आउट कैसे करें, कहाँ से हम स्टॉक को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, क्या मेथड हो सकती है, आप थोड़ा stepbystep बता सकते हैं। तो आज हम stepbystep डिस्कशन करेंगे कि हम स्ट्रॉन्ग स्टॉक को कैसे आइडेंटिफाई करें। जब मार्केट गिर रहा होता है उस टाइम STOCKS को screen कैसे कर सकते हैं, तो वो चीज आज सीखेंगे। एंड लास्ट में आपको वो भी बताऊंगा कि कहाँ पे एंट्री करेंगे तो बेटर रहेगा, किस तरह से आप एसएल वहां पे लगा सकते हैं, तो सारी चीजें डिस्कशन करेंगे। एंड वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो सकता है तो पूरा देखे तभी आपको समझ में आएगा। मैं बार-बार इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि बहुत लोग पूरा वीडियो नहीं देखते हैं एंड वो बहुत सारी चीजें छोड़ देते हैं। तो I request everyone please watch video till last. Okay, so let's start it. अब देखो बहुत सारे STOCKS है यहाँ पे लिस्टेड, आप देखेंगे तो 4000 5000 स्टॉक है, बट किस तरह से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन सा STOCKS हमें चूज करना। तो NSE का वेबसाइट हम यूज करेंगे, मैं लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अदरवाइज आप डायरेक्टली सर्च करेंगे कि NSE 52 WEEKHIGH ऐसा करके आप करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा आपको, राइट। तो इस तरह से आप, मैं लिंक आपको भेज दूंगा यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से भी, अ, चेक कर सकते हो। तो जब भी आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे इस पेज पे आप आ जाएंगे। यहाँ पे बहुत सारे STOCKS आपको देखने को मिलेंगे जो अभी आपको यहाँ पे screen पे दिख रहा है, राइट। ये कौन से स्टॉक है जो 52 WEEKHIGH यानी कि लास्ट 1 ईयर का HIGH था उसके आसपास अभी ट्रेड कर रहा है, वो वाले STOCKS काफी अच्छे रहते हैं। मैंने बहुत चार्ट भी शेयर करे, आप देख भी सकते हो। एंड ये STOCKS मार्केट गिरता है फिर भी कुछ स्टॉक ऐसे हैं जो सस्टेन करते हैं, मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो वो STOCKS हमें एक अलग से watchlist create करना है, उसमें ऐड कर देना। जैसे आप tradingview पे आप ऐड कर सकते हो यहाँ पे, जैसे मैंने यहाँ पे create करा हुआ है कि STRONGSTOCKS का आप एक watchlist ऐड कर दो, जो भी STOCKS आपको अच्छा लगे उसमें उसको आप यहाँ पे ऐड कर दो। एट लास्ट आपको थर्टी फोर्टी STOCKS यहाँ पे हो जाएंगे एंड उसमें से आपको जो अच्छा लगे वही STOCKS में आप ट्रेड ले सकते हो, राइट। तो वो सारी चीज़ भी प्रोसेस में बताऊंगा किस तरह से कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो, आ, Adani enterprise, Adani ports, Adani transmission, Aether industries जो रिसेंटली आईपीओ आया था, Asian hotels, Ambuja cement, Apollo tyre, Arman financial, Axis CAD, तो बहुत सारे स्टॉक है। आप ये सभी STOCKS भी ले सकते हो, आप डाउनलोड भी कर सकते हो सीएसवी फाइल एंड ये पूरा आप सभी के सभी आप ऐड कर सकते हो। जितने भी STOCKS यहाँ पे 52 WEEKHIGH के आसपास है वो सभी भी ऐड कर सकते हो, या फिर आप मैन्युअली चेक करते जाओ, जो आपको अच्छा लगे, जो स्टॉक आपको अच्छा लगे उसको ही आप ऐड करें तो भी चलेगा। तो हम यहाँ पे वन बाय वन आप चेक कर सकते हो। जैसे पहला जो STOCKS आप यहाँ पे देखेंगे तो एक आरवी एनकॉन लिमिटेड करके है। आपको बहुत सारे, अ, अननाउन STOCKS भी मिलेंगे यहाँ पे देखने को। आरवी एनकॉन, इसका आप, इसका आप चार्ट देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये काफी जबरदस्त यहाँ पे मूवमेंट रहा है इसका। लास्ट तीन दिन से आप देख रहे हो 110 से लेके 180 तक इसका मूवमेंट रहा है। तो ये, ये STOCKS बहुत टाइम से इसमें आ रहा है, तो आपको ये देखना है, राइट। अभी यहाँ पे ये ऑलरेडी काफ़ी अप जा चुका है, काफ़ी इसमें, अ, यहाँ पे स्ट्रेंथ ऑलरेडी दिख रही है। तो आप इसको ऐड भी कर सकते हो, आप वॉच कर सकते हो कि जब भी यहाँ पे थोड़ा सा इसमें करेक्शन आए तो आप इस STOCKS में आप एंट्री बना सकते हैं। ओके, मैं यहाँ पे जस्ट आपको बता रहा हूँ, आ, यहाँ पे बाय सेल मैं रिकमेंडेड नहीं कर रहा हूँ, बट आपको क्या है कि, आ, स्ट्रॉन्ग जो STOCKS है उसमें आपको, आ, उसको एंटर कर देना है। जैसे मैं यहाँ पे आरवी एनकॉन का STOCKS ऐड कर देता हूँ, जैसे आप यहाँ पे वो STOCKS आ गया, राइट। तो दूसरे STOCKS आप पहले आइडेंटिफाई करो, चेक कर लो कि कौन-कौन से STOCKS आपको ऐड करने हैं। अदानी एंटरप्राइज आप देख लो, अदानी एंटरप्राइज काफ़ी टाइम से चल रहा है, आप देख रहे हो काफ़ी सारी स्ट्रेंथ है इसमें। तो यहाँ पे आप इसको स्किप भी कर सकते हो क्योंकि बहुत सारा यहाँ पे स्ट्रेच हो चुका है। तो ये अदानी एंटरप्राइज, अदानी ट्रांसमिशन, ये दोनों स्किप स्किप करेंगे। अदानी पोर्ट्स अभी इतना मूवमेंट नहीं हुआ है उसका, तो वो आप इसका वॉच कर सकते हो। ये रहा उसका चार्ट, आप देख सकते हो कि एक रेक्टेंगुलर पैटर्न यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है एंड रीटेस्ट करने आ रहा है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है, तो आप इसको ऐड कर सकते हो इस लिस्ट में। मैं जस्ट पूरा प्रोसेस आपको दिखा रहा हूँ किस तरह से आप कर सकते हो। आ, ये अदानी पोर्ट्स आ गया, उसके बाद <coughs> सॉरी, उसके बाद आप देखेंगे तो एथर इंडस्ट्रीज का भी चार्ट मैंने टेलीग्राम चैनल पे डाला था, उसका चार्ट भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। आप आवरली चार्ट में देखेंगे तो ये आप देखेंगे तो जस्ट ब्रेकआउट हुआ है एंड लास्ट मार्केट यहाँ पे नीचे गिर रहा था, ये स्ट्रॉन्ग यहाँ पे सस्टेन कर रहा है कुछ दिनों से, तो ये भी आप watchlist में ऐड कर सकते हो एथर इंडस्ट्रीज। अब दूसरे STOCKS पे मूव करते हैं। इस तरह से आप सभी स्टॉक यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं अभी वन बाय वन आप खुद चेक कर लेना कौन कौन से स्टॉक अच्छे दिख रहे हैं। यहाँ पे मैं एक और आपको बताना चाहूँगा बीडीएल लिमिटेड। बीडीएल लिमिटेड का आप चार्ट देखेंगे तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग चार्ट रहा है। लास्ट डे काफ़ी अच्छा वॉल्यूम था एंड चार्ट स्ट्रक्चर भी आप देखेंगे तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो इसको भी आप ऐड कर देंगे इसमें, राइट। इस तरह से आप जितने भी 20, 30 या 10, 15 जो भी स्टॉक आपके यहाँ पे हो जाएंगे, आपको इसको ऑब्जर्व करना है कौन से स्टॉक में अच्छा यहाँ पे पोटेंशियल बन सकता है। आप वॉच करें, जहाँ पे भी अच्छे मोमेंट आपको मिले, अच्छी एंट्री मिले, उसमें आपको बाय कर लेना, राइट। तो ये लिस्ट इस तरह से आप प्रिपेयर कर सकते हो। ये 52 वीक हाई एंड लो वाले ये स्टॉक से, तो ये NSE की साइट से आप कर सकते हो। दूसरी चीज आप ये भी कर सकते हो, यहाँ पे एक और टैब है वॉल्यूम गेनर्स, इस पे आप क्लिक, क्लिक करेंगे आपको वो STOCKS मिलेंगे जिसमें जो लास्ट सेशन का वॉल्यूम वो एकदम से हाई रहता है compare to last one week and last two week, right. अब कैसे मैं आपको बताता हूँ। ये मिडनी का आप देखेंगे तो लास्ट डे का वॉल्यूम इतना था, आप देख सकते हो 99 लाख का ऑलमोस्ट वन करोड़ वॉल्यूम था। इनसे पहले का वीक का आप देखेंगे तो 18 लाख का था, लास्ट टू वीक का देखेंगे तो 12 लाख का ही वॉल्यूम था। तो लास्ट डे का जो वॉल्यूम था वो मैसिव वॉल्यूम था एंड उसकी कंपैरिजन में प्राइस भी देखेंगे तो फाइव परसेंट प्राइस भी अप गया and last week and last two week भी प्राइस अप दिख रहा है, मतलब ये एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड में है। तो आप ये STOCKS भी ऐड कर सकते हो वो वाली watchlist में, तो इसमें से भी आपको एक अच्छे STOCKS आपको मिल जाएंगे। टाटा स्टील लॉन्ग भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग था कल, राइट। तो ये ये STOCKS आप यहाँ पे देख सकते हो। जैसे फेयर को फेयर केम ऑर्गेनिक्स लिमिटेड, ये चार्ट भी टेलीग्राम पे मैंने आप आपके साथ शेयर करा था, तो इसका भी वॉल्यूम देखेंगे एंड इसका प्राइस मूवमेंट भी देखेंगे तो ये पॉजिटिव रहा है लास्ट टू वीक से। तो ये काफ़ी अच्छा रहता है जहाँ से आप स्टॉक पिक कर सकते हो एंड ये सारे STOCKS आप प्रीफर करेंगे तो एक स्ट्रॉन्ग लिस्ट आपका तैयार हो जाएगा जिसमें पूरे स्ट्रॉन्ग स्टॉक ही आपको मिलेंगे। अगर आपको लगता है इसमें से कोई परफॉर्म नहीं कर रहा तो आप उसको रिमूव भी कर सकते हो, उसको निकाल सकते हो। वापस कोई नया स्टॉक आता है तो आप उसको ऐड कर सकते हो, यानी कि पूरा स्ट्रॉन्ग स्टॉक का ही आप उस पर वॉच कर सकते हो। ये ट्रेडिंग के लिए काफ़ी अच्छा रहता है क्योंकि देखो सपोज यहाँ से ये अप गया है, वापस आपको मौका देगा तो उस टाइम जो भी ये स्ट्रॉन्ग स्टॉक रहा था वो वापस यहाँ पे आपको एक पिकअप होता हुआ आपको दिखेगा, राइट। तो ये ऐसे STOCKS आप प्रीफर करेंगे तो आपका मीन्स लॉस होने का चांस वहां से ही खत्म हो जाएगा क्योंकि ये ज़्यादा गिरेंगे नहीं, राइट। एंड दूसरा पॉइंट वो भी मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से बाई सेल कर सकते हो, वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा। अब आप दूसरी तरीके से ये दो मेथड तो मैंने आपको बताई कि 52 वीक हाई वॉल्यूम गेनर्स, यहां से आप स्टॉक पिक कर सकते हो। बहुत सारी मेथड है, अभी आप दूसरे किस तरह से आप कर सकते हो वो भी बताता हूँ। मैं दूसरा लिंक भी डाल दूंगा या फिर आप NSE की वेबसाइट पे जाएंगे, मार्केट डेटा पे जाएंगे, इक्विटी एंड एसएमई मार्केट पे आपको क्लिक करना है एंड इसमें से आपको जो भी इंडेक्स के ऊपर आपको चाहिए कि स्मॉल कैप कंपनी चाहिए, मिड कैप कंपनी चाहिए, या फिर आपको कोई सेक्टोरियल आपको चाहिए कि बैंक का चाहिए, मेटल का चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग आप स्टॉक यहाँ से पिक कर सकते हो। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा स्मॉल मिड कैप 400 वाले जो स्टॉक है उसमें मैं आपको दिखाऊंगा। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे तो स्मॉल एंड मिड कैप 400 में किस तरह से यहाँ पे आपको, आप सिलेक्ट कर सकते हो, वो वाली वो वाली चीज़ आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। जैसे आपने यहाँ पे क्लिक करा एंड आपको क्या करना है, जैसे आप यहाँ पे आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो भी STOCKS ज़्यादा गेन करा है, राइट, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो ये परसेंटेज गेन आप चेंज कर सकते हो यहाँ पे। तो जो भी ज़्यादा परफॉर्म करा है उसको आप यहाँ पे सॉर्ट करके ऊपर जो भी रहता है, जैसे कि यहाँ पे लास्ट सेशन में गेन करा था जब मार्केट गिर रहा था, राइट, जैसे सुमितोम केमिकल, तो इसमें से भी आप पीक कर सकते हो। जैसे ये बीडीएल यहाँ पे भी आया है, वो वाली लिस्ट में भी था। Karur Vysya bank, is my trip, दूसरे सारे STOCKS भी आप देख सकते हो, थर्मेस, पॉलीमेड, वो भी मैंने आपके साथ शेयर करा था। मासडोक, टाटा स्टील लोंग, वो वाली लिस्ट में भी था ये stocks. Lakshmi machine, credit SEC, power India, Zydus wellness, बहुत सारे STOCKS आपको जो अच्छे STOCKS है, जो जिसमें अच्छा एक गेन मिल रहा है, वो वाले स्ट्रेंथ जिसमें थी जिस टाइम पूरा मार्केट गिर रहा था, ऐसे STOCKS आप वॉच कर सकते हो। उसका चार्ट देखो, चार्ट अच्छा लग रहा है तो आप watchlist में आप ऐड कर सकते हो यहाँ पे। एंड यहाँ पे अगर थर्टी फिफ्टी STOCKS हो गए इस लिस्ट में, तो उसके बाद आप screen करो आठ से दस स्टॉक या तीन से पांच स्टॉक जिसमें आपको एंट्री लेनी है। तो इस तरह से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो एंड watchlist create कर सकते हो। इसमें कोई Screener या कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इजीली आपको बहुत सारे STOCKS मिल जाएंगे यहाँ से, NSE की वेबसाइट से, जो मैंने आपको बताया है। तो ये बहुत इजी वे है, इसमें कुछ टाइम भी नहीं लगेगा। एक बार आप प्रोसेस स्टार्ट कर देंगे तो टाइम भी कम लगेगा। तो ये था पहला पार्ट की किस तरह से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो, किस तरह से आप watchlist में ऐड कर सकते हो। एंड वो चीज़ भी मैंने बताई कि आपको सॉर्ट आउट करना पड़ेगा। अगर आपके पास चालीस या पचास STOCKS हो गए स्ट्रॉन्ग STOCKS में, तो आप चालीस पचास जो स्टॉक है उसमें से आप five three to five stock कौन सा लेना प्रीफर करेंगे, वो आप चार्ट के बेस पे screen कर सकते हो कि कौन सा चार्ट स्ट्रक्चर अच्छा बन रहा है, किसमें अच्छी चार्ट पैटर्न बन रही है, किसमें अच्छा वॉल्यूम बना है, वो सारी चीज आप देख सकते हो एंड उसमें से आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो ये फर्स्ट पार्ट हुआ। अब दूसरा पार्ट मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप एंट्री भी कर सकते हो एंड कहाँ पे एंट्री करेंगे तो बेटर रहेगा आपके लिए। सो, जहाँ पे रिस्क आपका कम रहेगा एंड आपका रिवॉर्ड आपको एक अच्छा आपको मिलेगा, राइट। तो ये सारी चीज अभी डिस्कशन करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे तीन MOVINGAVERAGE यहाँ पे लगाई हुई है, आप देख रहे हो यहाँ पे एक orange, blue and green colour की आपको MOVINGAVERAGE आपको दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे ऑरेंज कलर की जो MOVINGAVERAGE है वो 26 डेज का EMA है, ब्लू कलर का है वो 50 डेज EMA है, ग्रीन कलर का है वो है यहाँ पे 200 डेज का EMA। अब इसके पीछे लॉजिक वगैरह डिटेल में नहीं जाएंगे, बट ज़्यादातर ये शॉर्ट टर्म में ये वाली रहती है, मिड में ये वाली एंड लॉन्ग वाला ये सपोर्ट, मीन्स तीनों मिला के ये अच्छा एक कॉम्बो कॉम्बिनेशन हो जाता है। तो ये तीन हम यूज कर सकते हैं। तो 20, 50 एंड 200, राइट, ये तीन MOVINGAVERAGE आपको यहाँ पे दिख रही है। अब आपको देखना क्या है, जो भी स्टॉक या तो जो भी STOCKS आप देखेंगे यहाँ पे आप देख रहे हो, इस वाले पॉइंट्स पे मैं आपको दिखाता हूँ कि जो भी STOCKS यहाँ पे गिर रहा है उसके बाद यहाँ पे ये जो ऑरेंज एंड ब्लू कलर का MOVINGAVERAGE आप देख रहे हो, 26 एंड 50 डेज का MOVINGAVERAGE को जो भी क्रॉस करके ऊपर सस्टेन करता है, ओके, क्रॉस करके ऊपर सस्टेन करता है एंड STOCKS 52WEEKHIGH या ऑल टाइम HIGH के आसपास है, तो इससे स्टॉक में आप मोमेंटम ट्रेड ले सकते हो। कहां पे, इस जगह पे आप ले सकते हो। जब भी ये तुरंत यहाँ पे क्रॉस हुआ है उस टाइम आप लेंगे तो वो आपको बेटर रिजल्ट देगा। इसलिए ही मैं बोल रहा हूं कि आपको क्या करना है, सपोज ये आप देखेंगे अभी तो ये बहुत दूर है, राइट, ये अभी आप देखेंगे तो STOCKS यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, MOVINGAVERAGE यहाँ पे है। तो आप देखो दूसरे कौन से स्टॉक इस MOVINGAVERAGE लाइन के आसपास है, तो ऐसे स्टॉक आपको देखने हैं। लेट्स सी इसमें से कोई STOCKS उसके आसपास है या नहीं। ये भी बहुत दूर है। अदानी पोर्ट देख रहे हो आप, ये नीचे आ रहा है, तो इस लाइन के आसपास पॉसिबिलिटी हो सकती है। या फिर आप यहाँ पे देखेंगे, ये वाले पार्ट पे आप देखेंगे इस जगह पे, ये देखो यहाँ पे कि ये जस्ट ये ब्लू एंड ऑरेंज लाइन को जस्ट यहाँ पे क्रॉस करके यहाँ पे सस्टेन करा, ओके, यहाँ पे। तो उस टाइम आप बाय करेंगे तो आपके, आपका रिस्क यहाँ पे कम होगा, क्योंकि आप बाय ही यहाँ पे कर रहे हो, तो ये एक अच्छी चीज हो जाएगी। ओके, लेट्स सी यहाँ पे जो आ, मैंने यहाँ पे मैं आपको ये मिड कैप स्मॉल कैप 400 वाले STOCKS में आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि जहाँ पे आप एंट्री बना सकते हैं। लेट्स सी मैं यहाँ पे कुछ STOCKS आपको दिखाऊंगा, जैसे रिलैक्सो उस लिस्ट में से है।
रिलैक्सो फुटवेयर का चार्ट आप देखेंगे तो ये आप देख सकते हो कि इसमें क्या हुआ है। मैं सारी चीज रिमूव कर देता हूँ। यहाँ पे आप देखो जो चीज मैं बोल रहा था कि ये ऑरेंज एंड ब्लू के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है एंड पहले से ये डाउन ट्रेंड में था, अब जाके ये MOVINGAVERAGE को क्रॉस कर रहा है, तो इसमें रिस्क आपका कम होगा एंड रिवॉर्ड आप देखेंगे तो काफी सारा आपको अपसाइड यहाँ पे देखने को मिल सकता है। अगेन मैं बोल रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि ये ऊपर ही जाएगा, ओके, गलत भी होगा, जहां पे भी आपका एसएल हिट होगा तो आपको निकल जाना है। बट मेरा कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे आपका रिस्क कम हो जाएगा। सपोज आप यहाँ पे एंटर कर रहे हो एंड सपोज आपका एसएल यहाँ पे है तो आपका रिस्क कम हो जाएगा। यहाँ अगर आप यहाँ पे बाय करते हो, यहाँ पे बाय करते हो, उनकी जगह पे आप यहाँ पे बाय करोगे, आपका रिस्क कम हो जाएगा। आप समझ रहे हो मैं क्या बता रहा हूं आपको? तो ये रिलैक्सो का चार्ट है। अभी यहाँ पे दूसरे STOCKS भी देखते हैं कि जिसमें ये चीज, आ, बनती हुई आपको दिख सकती है। लेट्स सी, दूसरा इंडिगो पेंट्स का देखते हैं। इंडिगो पेंट्स, इंडिगो पेंट्स का चार्ट आप देखेंगे तो ये भी आप देखेंगे तो ये देखो blue and orange MOVINGAVERAGE के आसपास है। यहाँ पे जस्ट क्रॉस करने, करने जा रहा है। अभी यहाँ पे क्रॉस इतना यहाँ पे स्ट्रॉन्ग चार्ट नहीं दिख रहा है। तो जहां पे आप देखो कि कहाँ पे क्या हो रहा है, जैसे ही ये ग्रीन लाइन क्रॉस करता है, okay, blue and orange and उसके बाद ये ग्रीन लाइन क्रॉस करता है ऐसे कैंडल, उसके बाद आपको एक अच्छा मूव आपको देखने को मिल सकता है। ओके, ये आपको पता कैसे चलेगा? एक्सपीरियंस प्रैक्टिस से आपको पता चलेगा कि किस तरह से आपको बाय सेल आपको करना है, राइट। तो इतना आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा तभी आपको क्या है कि एक समझ में आएगा। जैसे एक एपीएल अपोलो का हम देखते हैं, उसमें भी मूवमेंट आई थी लास्ट कुछ दिनों में। ओके, एपीएल अपोलो का देखेंगे तो ये अभी इसके आसपास है, ये भी काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट हो रहा है, तो ये, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे, मैंने यहाँ पे एरो लगाया है, तो इस जगह पे भी ये बेस रहता है। यहाँ पे थोड़ा सा वाइडनेस हो चुका है क्योंकि ये ऑलरेडी एक, आ, यहाँ पे एक मूवमेंट आ चुका है, तो बेस पार्ट इस जगह पे रहता है जहाँ पे वो डाउन मूवमेंट के बाद जस्ट ये ऑरेंज एंड ब्लू को क्रॉस करती है, राइट। अभी दूसरे STOCKS हम देखते हैं, इसमें से एपीएल अपोलो हमने देख लिया, let's see Sumitomo chemical already हमने देखा है। थर्मेक्स, थर्मेक्स का देखते हैं, थर्मेक्स में क्या हुआ है।
ये ये भी चार्ट आप देखेंगे तो ये देखो बहुत टाइम से कंसोलिडेट कर रहा। अभी देखो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे आप देखेंगे तो जैसे यहाँ पे आपने बाय कर लिया और कुछ STOCKS में होगा कि वो ऐसे कंसोलिडेशन मोड में रहेगा एंड धीरे धीरे करके वो ऊपर जाएगा, राइट। ऐसा नहीं है कि आपने यहाँ पे बाय कर लिया मतलब ऊपर ही जाएगा। देखो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं है टेक्निकल एनालिसिस में, वो थोड़ा सा स्टडी करना पड़ेगा, बट एटलीस्ट ऐसे स्टॉक में आपका लॉस होना, लॉस होने के चांसेस आपके कम हो जाएंगे। वो सारी चीज मैं आपको बता रहा हूँ। जो आप कोई भी जो गिर रहे हो ऐसे स्टॉक आप ले रहे हो, इनसे अच्छा है कि आप ऐसे STOCKS लेंगे तो एटलीस्ट ये रिकवर भी हो जाएंगे एंड इसमें आप अच्छा गेन भी आपको मिल सकता है। इस वजह से ये सारी चीज मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, राइट। तो ये, ये चीज आप यूज कर सकते हो। और दूसरे कौन-कौन से स्टॉक है आप देख सकते हो, यहाँ पे 400 STOCKS का लिस्ट है, पूरा का पूरा आप यहाँ पे देख सकते हो, राइट। यहाँ पे दूसरा मैं आपको दिखाऊंगा, आ, यस, सुंदरम फास्टनर का देखते हैं, एडवांस एंजाइम, दूसरे चार्ट भी देखते हैं। एडवांस एंजाइम ये भी काफ़ी टाइम से एक, आ, देखेंगे तो एक डाउन ट्रेंड में अभी चल रहा है, जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे कंटिन्यूअसली। तो जैसे ही ये अपसाइड यहाँ से जाना स्टार्ट करता है एंड ये ग्रीन लाइन के ऊपर क्रॉस करेगा, उसके बाद एक अच्छा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। कैसे, अभी मैं पुराना चार्ट में आपको दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ से देखो ये नीचे जा रहा था। अब यहाँ पे क्या हुआ, ये देखो एकदम डाउन मूवमेंट के बाद ये अप आया एंड कंटिन्यूअसली अब ग्रीन ब्लू एंड ऑरेंज के आसपास है एंड उसके ऊपर सस्टेन कर रहा है। बट जो पास का ट्रेंड है वो डाउन ट्रेंड था। अब ऐसा नहीं है कि आपने यहाँ पे बाई करा है तो मतलब हाँ और गिर सकता है, तो यहाँ पे अगर नीचे भी जाएगा तो आपका थोड़ा सा एसएल हीट होगा, अदरवाइज आपको एक बड़ा गेन मिलेगा। जो आप, आपको यहाँ पे ये दिख रहा है कि यहाँ से एक बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिला, कितना गेन मिला आप देख सकते हो यहाँ पे 170%। तो ये, ये अच्छी, अच्छी चीज आप कर सकते हो, राइट। तो ये, ये, ये चीज भी कर सकते हो। जो STOCKS डाउन ट्रेंड में है वो भी आप यूज कर सकते हो। ये दूसरी चीज हो गई। एंड जो यहाँ पे ट्रेड कर रहा है ऑल टाइम हाई के आसपास, उसमें भी ये ब्लू एंड ऑरेंज के आसपास है, उसमें आप ट्रेड लेंगे तो रिस्क कम रहेगा एंड रिवॉर्ड आपका ज़्यादा आपका रहेगा।
तो ये स्मॉल एंड मिड कैप है, आप, आपको एफ एन ओ में, एफ एन ओ वाले STOCKS देखने हैं तो एफ एन ओ वाले STOCKS में भी आप आ, देख सकते हो। जो भी आपका, आपको इंडेक्स चेक करना है वो सारे इंडेक्स आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। निफ्टी फिफ्टी का देखना है तो वो भी देख सकते हो। आ, मिड कैप स्मॉल कैप चार फोर हंड्रेड का हमने अभी देखा। अभी मैं आपको ये एफ एन ओ वाला आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। तो ये, ये सारे STOCKS अगर आप यहाँ पे आइडेंटिफाई करेंगे तो आपको एक अच्छा आउटपुट आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। जस्ट अ सेकंड। तो ये एफ एन ओ वाले STOCKS आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। एंड जो अच्छा पावरफुल स्टॉक है जैसे इंडसइंड बैंक, तो उसका चार्ट देखते हैं इंडसइंड बैंक में क्या हुआ है। इंडसइंड बैंक का चार्ट देखेंगे आप तो अब आपको ही पता चलेगा इसमें हो क्या रहा है। अब देखो यहाँ पे ट्रेड कर रहा है एंड अभी वापिस यह ब्लू और ऑरेंज लाइन के आसपास आता है, तो एक काफी अच्छा सेटअप हो जाएगा जहाँ पे आप इसको पिक कर सकते हो। तो ये पूरी डिटेल जो मैंने बताई वो काफ़ी हेल्पफुल होगी आपको एंड इसमें रिस्क भी कम हो जाएगा। यहाँ पे एक पूरी डिटेल में आप सारी चीज़ें बताई है, राइट। अभी मैं वापस रिवाइज कर देता हूँ कि हमको STOCKS कहाँ से आइडेंटिफाई करना है। आपको मैं लिंक दे दूंगा, आपको आइडेंटिफाई करना है। ये दो लिस्ट में से आप कर सकते हो, एक 52 वीक high and volume gainers में से। दूसरा आप डायरेक्टली NSE की वेबसाइट पे जाएंगे, मार्केट डेटा पे क्लिक करेंगे, इक्विटी एसएमई पे क्लिक करेंगे, आपको इस तरह का कुछ लिस्ट मिलेगा। बाय डिफॉल्ट निफ्टी 50 होगा, आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो जो भी चाहिए। मिड कैप 150 चाहिए, निफ्टी ऑटो चाहिए, निफ्टी बैंक चाहिए, वो जो भी इंडेक्स चाहिए वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हो, राइट। एंड आइडेंटिफाई करके आप एक watchlist में आप ऐड कर सकते हो। जैसे अभी इंडसइंड हमें अच्छा लग रहा है तो इसको भी मैं ऐड कर दूंगा। सभी STOCKS आप ऐड कर दो यहाँ पे, जो भी आपको अच्छा लग रहा है उसमें आप ट्रेड ले सकते हो। तो ये सारे STOCKS ही आपको TRACK करने हैं जहां से आपको एक अच्छे विनर्स आपको मिल सकते हैं। मीन्स जब भी मार्केट गिर रहा है उस टाइम की मैं बात कर रहा हूँ। ये सारे STOCKS आप देख सकते हो ये पॉजिटिव क्लोज हुए हैं डिस्पाइट मार्केट नेगेटिव क्लोज हुआ है, तो एक स्ट्रेंथ बनी है। एंड आप ये STOCKS का past 1 वीक एंड 2 वीक का डेटा भी चेक कर सकते हो, उसका वॉल्यूम कैसा रहा था। तो आपको एक स्ट्रॉन्ग स्टॉक आपको मिल जाएंगे। दूसरा पार्ट में ये चीज़ बताया कि ये तीन MOVINGAVERAGE हम यूज़ कर सकते हैं, 26 days, 50 days and 200 days. So यहाँ पे ऑरेंज आप देखेंगे तो वो 26 डेज का है, ब्लू वाला 50 डेज एंड ये वाला जो आप देख रहे हैं ग्रीन वाला वो 200 डेज का है। तो जब भी यहाँ पे ये क्रॉस करता है, इसके आसपास रहता है 26 एंड 50 डेज के आसपास, उस टाइम अच्छी अपॉर्चुनिटी रहती है स्ट्रॉन्ग स्टॉक में। एंड जब भी 50 डेज को ब्रेक करके नीचे चला जाता है तो वो थोड़ा सा वीक हो जाएगा, उस केस में आपको ध्यान रखना है। एंड आपका एसएल हीट हो जाता है तो आपको निकल जाना, right. We can't bear much more loss. Loss को हमें डिफाइन करना पड़ेगा कि आप कितना लॉस बियर कर सकते हो, कि थ्री टू फाइव परसेंट या five to six percent, five to seven percent. यहाँ पे five to seven percent maximum आप रिस्क आ, रखे, यहाँ पे ज़्यादा रिस्क ना रखे। सो, इसका मतलब ये कि आपका कैपिटल प्रोटेक्ट होगा। अगर आप अनलिमिटेड रिस्क रखेंगे तो might be fifty percent forty percent down होगा तो भी आपका पूरा कैपिटल वाइप आउट हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें आप फॉलो करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि हर एक STOCKS मैं शेयर करता हूँ वो आपको हंड्रेड परसेंट रिटर्न देगा। Even I don't claim it like hundred percent it can give you the returns. Okay, तो जहाँ पे हम राइट होते हैं, जहाँ पे हमारा डिसीजन राइट होता है कि हमने यहाँ पे बाई करा है एंड STOCKS मूव कर रहा है, तो विनर्स को होल्ड करे एंड जो परफॉर्म नहीं कर रहा है, नीचे ही गिर रहा है, उसको आप निकाल दे। इस तरह से आप करते जाएंगे, you get a good profit over the time. अब देखो कल से कल का आपको ये स्टार्ट होना स्टार्ट नहीं हो जाएगा, इट टेक अ टाइम. आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, थोड़ा टाइम लगेगा, अपने आप में थोड़ा सा कंसंट्रेट करना पड़ेगा। अब आप डायरेक्टली स्किप करके इधर उधर देखने जाएंगे तो नहीं होगा, शॉर्टकट नहीं है किसी भी चीज़ का। ओके, तो थोड़ा सा पेशेंस रखे, थोड़ा सा प्रैक्टिस करें एंड अपने आप को इम्प्रूव करें ताकि आपको भी प्रॉफिट हो सकता है। तो होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा है, अच्छा लगा है, बुरा लगा है, कोई बात नहीं। तो आज के लिए इतना, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।